पश्चिम बंगाल में BJP की मुश्किलें लगातार बढ़ती जा रही हैं। विधानसभा चुनावों में मिली करारी हार के बाद अब नेता और कार्यकर्ता पार्टी छोड़ते हुए जा रही हैं। पार्टी छोड़ने वालों में छोटे ही नहीं बल्कि दिग्गजों के नाम भी शामिल हैं। कल BJP विधायक दल के नेता शुभेंदु अधिकारी के नेतृत्व में BJP विधायकों का दल राज्यपाल से मिला, लेकिन इसमें कई विधायक गए ही नहीं और उनमें से लगभग सभी ने TMC में जाने के संकेत दिए। तो क्या बंगाल में खत्म होने जा रही है BJP? देखिए ये रिपोर्ट। पश्चिम बंगाल में विधानसभा चुनावों के परिणाम एक महीने पहले आए थे। BJP ने दावा किया था कि उसे 200 से ज्यादा सीटें मिलेंगी, लेकिन सीटें आईं सिर्फ 77 और एक महीने बाद ही पिछहत्तर रह गई, जिसमें से एक विधायक Mukul Roy TMC में चले गए, यानी ये आंकड़ा चौहत्तर ही रह गया। पार्टी की कोशिश है कि किसी तरह से बचे हुए विधायकों को एकजुट रखा जा सके, लेकिन विधायक TMC दफ्तर पर दस्तक देने में जुटे हुए हैं। इनमें से अधिकांश वो विधायक हैं जो विधानसभा चुनावों से पहले TMC छोड़कर BJP में शामिल हुए थे। पार्टी कार्यकर्ता घूम-घूम कर माफी मांग रहे हैं। BJP के कई कार्यकर्ताओं ने तो TMC दफ्तर के बाहर धरना दिया कि उन्हें पार्टी में वापस लिया जाए। BJP से नेताओं के होते मोहभंग का एक नजारा सोमवार को भी दिखाई दिया, जब शुभेंदु अधिकारी शाम को राजभवन में पार्टी विधायकों के एक प्रतिनिधि मंडल के साथ राज्यपाल Jagdeep Dhankhar से मुलाकात करने पहुंचे। बुलाया सभी विधायकों गया था, लेकिन 24 विधायकों ने मीटिंग से दूरी बना ली, जिनमें से अधिकांश Mukul Roy के समर्थक माने जाते हैं। TMC नेता डेरेक ओब्रायन ने तो यहां तक दावा किया है कि Mukul Roy से BJP के एक दर्जन विधायक संपर्क भी कर चुके हैं, लेकिन किसको लेना है किसको नहीं, इसका फैसला ममता बनर्जी को करना है। दावा किया जा रहा है कि कई विधायक TMC के संपर्क में हैं। विधायकों की संख्या 30 तक बताई जा रही है। इसके अलावा राजीव बनर्जी, दीपेंदु विश्वास, सोनाली गुहा भी TMC में शामिल होने की कोशिश कर रही हैं। इससे पहले जब BJP अध्यक्ष दिलीप घोष ने पार्टी नेताओं की बैठक बुलाई थी, लेकिन उसमें जो लोग नहीं पहुंचे, इनमें सबसे बड़ा नाम था सांसद शांतनु ठाकुर का, जिन्हें मतुआ समुदाय का सबसे बड़ा नेता माना जाता है। लेकिन अब वो भी BJP से नाराज बताए जा रहे हैं। BJP ने विधानसभा चुनावों में मतुआ समुदाय के वोट हासिल करने में तो पूरी ताकत लगा दी, लेकिन इस समुदाय के लोगों को टिकट नहीं दिया। नागरिकता कानून के मुद्दे पर भी ठाकुर BJP से नाराज बताए जा रहे हैं। db live की रिपोर्ट।